कि पूर्व सांसद anandmohan जी को 26 जनवरी को जेल से रिहा किया जाएगा, लेकिन वही बात है कि अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है, न तो कोई nitishkumar जी के द्वारा घोषणा है, न teajshwiyadav की तरफ से घोषणा है। पहले से भी कहा गया है कि सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं। यदि anandmohan जी की रिहाई होती है तो कहीं न कहीं लगेगा कि सत्य का अंत विजयी हुआ है। और जो आपने कहा कि भाजपा के विरोधी रहे, ऐसा नहीं है। राजनीति में न कोई दुश्मन है न कोई दोस्त है। पूरे बिहारवासी के लिए हम समय के नए साल पर एक बड़ी खुशखबरी होगी कि anandmohan जी जेल से बाहर निकले।
पूर्व सांसद anandmohan पिछले कई वर्षों से जेल में बंद हैं। अब उनकी रिहाई की खबरें सामने आ रही है। इसके लिए कई क्षत्रिय महासंघ के जो संघ है, इसके द्वारा लगातार धरना प्रदर्शन और आंदोलन किया गया था और लगातार anandmohan की जेल से रिहाई की मांग की जा रही थी। लेकिन अभी जो अंदर से खबर आ रही है कि हो सकता है कि 26 जनवरी तक anandmohan को जेल से रिहा कर दिया जाएगा। ऐसे में अभी इस मामले पर जान बात करने के लिए क्षत्रिय महासंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष धनवंत सिंह राठौर हैं, उनसे हम बात करते हैं। सर, किस तरह का क्या लग रहा है कि आप लोगों ने काफ़ी आंदोलन किया है anandmohan को जेल से रिहा करवाने में, अब जिस तरह की ये खबरें आ रही है कितनी सच्चाई लग रही है, और अगर इस तरह की बच्चे जो रिहाई होती है तो कितनी बड़ी आप लोगों की जो प्रदर्शन है, आंदोलन आप लोगों ने किया है, कितनी बड़ी जीत होगी?
आधिकारिक तौर पर कहीं से ये जानकारी नहीं है मेरे पास कि पूर्व सांसद anandmohan जी की जेल से रिहाई 26 जनवरी को हो रही है। यदि महागठबंधन सरकार ये कदम उठाती है 26 जनवरी को, तो एक तरह से ये भूल सुधार होगा, क्योंकि बिहार की जनता ही नहीं बल्कि देश की जनता तक ये बात जानती है कि जिस घटना में पूर्व सांसद anandmohan जी को सजा दिया गया था उसमें वो निर्दोष थे। और यही कारण है कि इस मुद्दे पर क्षत्रिय सेवा महासंघ के द्वारा धरना प्रदर्शन और अनिश्चितकालीन आमरण अनशन पर भी हम 16 दिन बैठे थे, खुद बैठे थे हम, मुख्यमंत्री आवास मार्च, इस तरह के सैकड़ों कार्यक्रम हुए। क्योंकि सरकार की नींद तब खुलती है जब किसी निर्दोष के लिए आप लंबी लड़ाई लड़ते हैं। और जैसी सूचना आपके द्वारा मिल रहा है या बाहर से भी ये समाचार हमारे पास आ रहा है कि पूर्व सांसद anandmohan जी को 26 जनवरी को जेल से रिहा किया जाएगा, लेकिन वही बात है कि अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है, न तो कोई nitishkumar जी के द्वारा घोषणा है, न teajshwiyadav की तरफ से घोषणा है। इसलिए उस पर स्पष्ट कहना मुश्किल है कि वो रिहा होंगे ही कि नहीं होंगे।
लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो खबरें आई हैं और जो मैं आपके पास आया हूं इस चीज़ की जानकारी लेने और इस मामले में बात करने के लिए, तो मेरे जो सूत्र हैं उनके सूत्र, वो सूत्र के हवाले से जो खबर आ रही है पुख्ता सब खबर है कि इस तरह की खबरें जो है वो निराधार नहीं है। वो निश्चित रूप से anandmohan की रिहाई पर चर्चा हो रही है और जहाँ तक है कि काफ़ी हद तक मुहर भी लग चुकी है। हाँ, ये अंत अंततः जो मोहर लगना है सरकार की ओर से, उस पर अभी मोहर नहीं लगा है, उसमें कुछ पॉइंट जो हैं बाकी हैं। लेकिन जो बातें सामने आ रही है वो निश्चित रूप से है कि anandmohan की रिहाई 26 जनवरी को हो सकती है।
ये 26 जनवरी के यदि anandmohan जी की रिहाई होती है तो ये बिहार की एक एक जनता का जीत है। और जो कहा गया है कि न्याय देर से ही सही लेकिन मिलता है, तो anandmohan जी के मामले में भी पहले से भी कहा गया है कि सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं। यदि anandmohan जी की रिहाई होती है तो कहीं ना कहीं लगा कि सत्य का अंत विजयी हुआ है और ये रिहाई करते हैं तो ये महागठबंधन सरकार के लिए भी फायदेमंद है, क्योंकि बहुत सारे लोग इसको ले रहे हैं कि राजनीतिक तौर से ये रिहाई कर सकते हैं। यदि देर से ही राजनीतिक लाभ हो या जो भी हो, लेकिन जो परिवार, जो अपना पति, जो अपना पिता को लंबे समय से निर्दोष होते हुए जेल में देख रहा है, उनकी क्या पीड़ा होगी वो पूरे देशवासी जानते हैं, बिहार का एक एक जनता जानता है। तो anandmohan जी की रिहाई होता है तो हम तो कहेंगे इसके लिए मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री सरकार को कि भाई आपको इसके लिए बिहार की जनता कहीं ना कहीं जरूर आपकी गलती को कितना माफ़ करेगा वो तो भविष्य बताएगा, लेकिन इसका फायदा भी महागठबंधन सरकार को जरूर मिलेगा।
निश्चित रूप से महागठबंधन को होना है सर, इसलिए कि जैसा कि लोग जानते हैं कि anandmohan जो है हमेशा से बीजेपी के विरोध में रहे हैं, लेकिन पिछली सरकार जो आज से पाँच महीने पहले तक की जो सरकार थी बिहार में, वो एनडीए की सरकार थी और आप लोगों ने कई चरणों में आंदोलन भी किया था और सरकार से आपने मांग भी रखा था और सरकार के द्वारा खासकर मुख्यमंत्री nitishkumar के द्वारा भी आप लोगों को आश्वासन दिया गया था कि उन पर विचार करके उन्हें रिहा करने का प्रयास किया जाएगा। लेकिन जहां तक अब बात आ रही है महागठबंधन की, तो हो सकता है कहीं ना कहीं बीजेपी के दांव पेच के कारण ही anandmohan की रिहाई नहीं हो पा रही हो। लेकिन अब जहां महागठबंधन अब आ, आ गई है तो ऐसे में जब ये बात सामने आ रही है तो कहीं ना कहीं इस बात में सच्चाई तो नज़र आ रही है और इसका फायदा महागठबंधन को होगा, ये भी लोग जान रहे हैं।
देखिए, राजनीतिक तौर से ही फायदे के ही ख्याल से ही, लेकिन इनकी रिहाई होती है तो पूरे बिहारवासी के लिए एक बड़ा संतोष का बात होगा। और जो आपने कहा कि भाजपा के विरोधी रहे हैं, ऐसा नहीं है। राजनीति में ना कोई दुश्मन है ना कोई दोस्त है। एक समय था कि वाजपेयी जी और आडवाणी जी के समय में anandmohan जी को बिहार पीपुल्स पार्टी थी, उसको 20 सीट दिया गया था, तो इसलिए वो शुरू से ही भाजपा विरोधी थे, ऐसी बात नहीं है। लेकिन एक लंबे समय से उनके परिवार के सदस्य राजद से जुड़े हुए हैं और राजद से उनके पुत्र आज विधायक भी शिवहर से हैं और महागठबंधन में एक बड़ा योगदान हम कहें तो anandmohan जी का परिवार का आज है। और महागठबंधन राजनीतिक फायदे से हो या कहीं देर से ही सद्बुद्धि आया हो कि एक निर्दोष व्यक्ति जो लालू जी के राजनीति के कारण या नीतीश जी के राजनीति के कारण अपने द्वेष की भावना के कारण जो वो जेल के अंदर थे, देर से ही उनको यदि सद्बुद्धि आती है कि एक निर्दोष आदमी को हम जेल से रिहा करें, क्योंकि आजीवन कारावास का भी जो 14 साल होता है ये 15 साल हो चुका है। इसलिए पूरे बिहारवासी के लिए हम समय के नए साल पर एक बड़ी खुशखबरी होगी कि anandmohan जी जेल से बाहर निकलें, क्योंकि anandmohan जी को आज नहीं बल्कि 30 साल से हम जानते हैं, नज़दीक से जानते हैं। anandmohan जी गरीब गुरबा की लड़ाई लड़ने वाले रहे हैं, बिना जात पात का भेदभाव किए हुए जो निर्दोष है उसके लिए लड़ते रहे हैं, उन महिलाओं के लिए लड़ते रहे जिनके साथ कहीं अन्याय हुआ हो। क्योंकि आनंद मोहन जी के बारे में जनरल मीडिया से भी कहता है बाहुबली, सच्ची बात है कि वो किसी भी अपराध में कभी नहीं रहे हैं, बल्कि अपराधियों के खिलाफ लड़ाई लड़ने के कारण उनको लोग बाहुबली कहते रहे हैं। और यही कारण है कि एक द्वेष की भावना से उनको जेल में भी अंदर करवाया गया। लेकिन देर से ही सही सरकार की यदि ये रिजल्ट आता है तो पूरे बिहारवासी के लिए और देशवासी के लिए ये बड़े खुशी का पल होगा।
तो जैसा कि आपने सुना कि क्षत्रिय महासंघ के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष धनवंत सिंह ने कहा है कि जो चौदह वर्ष वर्ष की सज़ा थी उन्हें अब वो पंद्रह वर्ष तक वो जेल में है, पंद्रह वर्षों से जेल में है, जो कि सज़ा थी चौदह वर्ष की, लेकिन अब पंद्रह साल से भी अधिक का समय हो गया है। और अगर इस चीज़ को देखा जाए और अब महागठबंधन की सरकार की ओर से पहल करके उन्हें रिहा की जाती है तो ये पूरे बिहार वासियों के लिए काफ़ी खुशी का बात होगा। कैमरा पर्सन हीरा के साथ ज्ञानेंद्र वर्मा, IVTV Patna.
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।